नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ धीरज सिंह। Mukesh Sahani को नीतीश कैबिनेट से बर्खास्त करने के बाद आज Mukesh Sahani प्रेस वार्ता करते हुए बीजेपी पर आरोप लगाए हैं कि वो अति पिछड़ा और पिछड़े के साथ नाइंसाफ़ी करें। हमारे साथ जदयू नेता madhav anand है। सर, Mukesh Sahani बाहर आते ही बोल रहे हैं कि एनडीए ने उनके साथ नाइंसाफ़ी की है।
देखिए, bihar विधानसभा चुनाव के दौरान बीजेपी और VIP पार्टी का गठबंधन था और चुनाव का परिणाम क्या आया हम सबको पता है।
जी।
कितनी सीटें VIP पार्टी ने जीती, किस कोटे के तहत वो मंत्री बने, हम सबको पता है।
जी।
जब बीजेपी के साथ उनका गठबंधन नहीं रहा तो स्वाभाविक है मंत्रिमंडल में कैसे बने रह सकते थे। तो अंततोगत्वा सिफारिश हुई बीजेपी की तरफ से और उनको जैसे मंत्रिमंडल से हटाना पड़ा जो है। अब जहाँ तक VIP पार्टी के आरोप प्रत्यारोप का है, मुझे लगता है कि Mukesh Sahani जी धीरे धीरे अब राजनीति सीख रहे हैं।
जी।
राजनीति सीखने की आवश्यकता है क्योंकि ये समाज सेवा है।
जी।
समाज सेवा किस रूप में किया जाए, निश्चित रूप से वो सीख रहे हैं। और जहाँ तक Mukesh Sahani जी को मुझे लगता है कि बीजेपी पे आरोप लगाने से ज़्यादा अच्छा है कि कहाँ उनमें क्या कमियाँ हैं, कैसे कौन सी कमियाँ ऐसी रह गई कि जो पार्टी जो उनकी जैसे पूरी तरह टूट गई है, उस पर सोचने की आवश्यकता है। और मुझे लगता है bihar के भविष्य को लेकर अगर VIP पार्टी के अध्यक्ष Mukesh Sahani जी अगर जनता दल परिवार में आना चाहें, कार्यकर्ता के रूप में, नेता के रूप में bihar के भविष्य के लिए काम करना चाहें, तो निश्चित रूप से हम लोग उनका स्वागत करेंगे। जनता दल यूनाइटेड में समाज के सभी वर्गों का प्रतिनिधित्व होता रहा है और Mukesh Sahani जी भी आते हैं और सामान्य कार्यकर्ता नेता के रूप में काम करते हैं, नीतीश जी में आस्था व्यक्त करते हैं, तो इसमें कोई आपत्ति नहीं हम लोगों को है।
जी, एनडीए से अलग होने के बाद कांग्रेस ने भी उन्हें कहा है कि अगर उनका आना चाहते हैं तो वो स्वागत है। अब आप लोग कह रहे हैं JDU में, तो Mukesh Sahani का दबदबा लगातार कहा जा सकता है कि JDU में अगर स्वागत कीजिएगा तो आप लोग रहेंगे वो।
देखिए, अब VIP पार्टी का नाव तो डूब चुका है फिलहाल, और कांग्रेस की डूबती नाव जो है सबको पता है। पूरे कांग्रेस का भारतवर्ष में क्या स्थिति है हम सबको पता है। तो डूबती नाव पे वो सवारी करना चाहेंगे, उनकी इच्छा है, अगर वो चाहें तो निश्चित रूप से जाए वहाँ। लेकिन मुझे नहीं लगता है, जैसे मैंने कहा कि आदरणीय मुकेश जी निश्चित रूप से अब धीरे धीरे जो है परिपक्व जो है हो रहे हैं, राजनीति जो है सो वो समझ रहे हैं कि राजनीति किस रूप में की जाए, किस रूप में समाज की सेवा की जाए, अपने वर्गों के लिए किस तरह काम किया जाए, वो समझ रहे हैं। तो उनकी अपनी इच्छा है, अगर जहाँ जाना चाहें वो जा सकते हैं। लेकिन मुझे लगता है कि bihar के भविष्य को लेकर अगर आगे की राजनीति उनको करनी है, अच्छे ढंग से करनी है, अपने समाज के लोगों को आवाज़ बुलंद जैसे करना है, तो अगर हम लोग के साथ आते हैं तो हम लोग को कोई आपत्ति नहीं है। आवे, नीतीश जी में आस्था व्यक्त करें, काम करें bihar के भविष्य को संवारने में। हम सब लोग लगातार आदरणीय Nitish Kumar जी में आस्था व्यक्त करते रहे हैं और लगातार bihar के भविष्य के लिए काम करते आ रहे हैं।
एक आखिरी सवाल है कि Nitish Kumar और JDU के प्रति Mukesh Sahani सॉफ्ट नजर आते, आते हैं, उसको क्या आप लोग कहेंगे कि गठबंधन के तहत है या उनकी पार्टी को JDU में विलय करा देना चाहिए?
देखिए, उनकी पार्टी तो पूरी तरह टूट चुकी है। तीन विधायक थे, तीनों विधायक बीजेपी की सदस्यता ले चुके हैं, तो विधानसभा में उनका तो कोई रिप्रेजेंटेशन अब है ही नहीं।
जी।
तो Mukesh Sahani जी अगर इंडिविजुअल या पार्टी के रूप में भी आना चाहें तो इसमें कोई आपत्ति नहीं है। देखिए, अल्टीमेटली राजनीति में आने का मकसद होता है समाज सेवा।
कि किस तरह समाज के लोगों के लिए काम किया जाए, समाज के सभी वर्गों के लिए किस रूप में काम किया जाए। तो अगर Mukesh Sahani जी आते हैं जनता दल यूनाइटेड में, अकेले आते हैं या पूरी पार्टी के साथ आते हैं, तो उनका अपना निर्णय है। लेकिन वो कहाँ जाएंगे, नहीं जाएंगे, भविष्य में उनका क्या स्ट्रेटजी होगा तो आने वाला वक्त बताएगा। निश्चित रूप से अभी तो फिलहाल उनका गेम ओवर हो चुका है, बीजेपी से उनका गठबंधन टूट चुका है। बीजेपी से गठबंधन टूटने का सीधा अर्थ है कि वो एनडीए के पार्ट नहीं है, मंत्रिमंडल के सदस्य अब नहीं है। अब आगे देखने की आवश्यकता है कि वो क्या निर्णय लेते हैं।
चलिए, तो ये हैं JDU नेता माधव आनंद। दिल्ली से News4Nation के लिए मैं धीरज सिंह।